नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं आप एक्षा नियुजेट पर कुरोना वैरिस के चलते समपूर्ण बंदी का एलान किया गया था पिछले तीन महीनों से लगबग सब कुछ बंद था नतीज़े ये हुआ कि कई सारे लोग बेरोजगार हो गए थे लेकिन वो कहा जाता ह ना कि जहां चाह है वही राह है जहां सोशल मीडिया पर कई सारे टेलिविजन के सितारे अपना वीडियो बना बना कर अपलोड कर रहे हैं कि वो कैसे मांसिक तनाव का सामना कर रहे हैं financial crisis का सामना कर रहे हैं क्यूंकि वो बेरोजगार हो चुके हैं उनके पास पैसा नहीं है महीं पिछले तीन दिनों से टेलिविजन के ही एक एक्टर का सोशल मीडिया पर वीडियो बहुती तेजी से वाइरल हो रहा है जिस वीडियो में वो रोते हुए या मदद मांगते हुए नजर नहीं आते हैं उस वीडियो में वो जीने की राह दिखाते हुए नजर आते हैं उस वीडियो में वो बकाइदा सबजी बेशते हुए नजर आते हैं टेलिविजन की एक्टर कोई और नहीं बलकि जावेद हैदर है जावेद हैदर जो कई सारे फिल्मों में कैमियो कर चुके हैं और कई सारे टेलिविजन सीरियल में सपोर्टिंग कास्ट के तौरपन नजर चुके हैं पिछले दो साल से उनके पास कोई काम नहीं है इसलिए उन्होंने सबजियां बेचना शुरू कर दिया है लौकडाउन के दर्मियान भी वो सबजियां बेच रहे हैं और जो सोचल मीडिया पर तरह तरह के वीडियो वाइरल हो रहे हैं जिसमें कई सारे लोग मद पिछते हुए नजर आ रहे हैं ये वीडियो बहुती तेजी से वाइरल हो रहा है क्योंकि ये वीडियो जीने की चाह दिखा रहा है इस महीने की शुरूआत में ही टेलिविजन के मशूर आक्टर रॉनी तरॉय का एक बयान पब्लिक किया गया था जिसमें वो कहते हुए न कि वो फिनेंशल क्राइस का सामना कर रहे हैं मदद मांगने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन उसी बीच में जावेद हैदर की ये जो वीडियो आई है जो जीने की राह दिखा रही है उसे लोगों ने खूब अप्रिशियेट किया खूब पसंद किया मैं आप सभी को ये भी ब जांगी उन्होंने खुद जीने का रास्ता धुन निकाला थेले पर सबजियां बेशते हुए अब देखना तो ये होगा कि इस पॉजिटिव वीडियो का क्या आसर निकल कर सामने आता है जो भी अपडेट आएगा मैं मुकेश शर्म आप सभी तक इसी तरह पहुचाता रह होंगा घर पर रहिए सुरक्षित रहिए और अगर आपको हमारे यह रिपोर्ट पसंद आया तो चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करिएगा